तो हेलो एवरीवन, पिछले वीडियो में हमने देखा था कि cactus को जल्द से जल्द हम ग्रो कैसे कर सकते हैं और उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन और आई बटन पे दे दूँगा। और इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम इन snakeplant को लीव से प्रोपोगेट कैसे कर सकते हैं। हालांकि मैंने छः महीने पहले एक वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने इन लीव को कट करके उनको प्रोपोगेट किया था और ये सोच के उसको रखा था कि उसका रिज़ल्ट आने के बाद उसको दिखाऊंगा, मतलब कम्प्लीटली मर्ज करके। बट वो वीडियो मुझे कहीं मिली नहीं, बट मेरा रिज़ल्ट आ गया और ये ही रिज़ल्ट जो लीव मैंने लगाए थे उनमें छोटे-छोटे पप्स आ चुके हैं। मैंने यहाँ पे दो फुल साइज़ लीव्स लगाए थे, एक ये निकलेगा नहीं शायद से, दो, और अभी भी मैंने जो लीव्स लगाए थे उनमें से इसको आप अगर मैं जूम करूँ तो इस पे अभी भी ये हरा भरा है और आप यहाँ देख सकते हैं, अगर दिखाना चाहूँ ये छोटा सा आप जो देख रहे हैं ये वो पफ हैं जो निकल रहा है अभी। इसमें भी रूट्स निकल चुके हैं इस पत्ते में। और ये जो आखिरी है जो ज़िंदा बच गया, हालांकि मेरे काफ़ी सारे, अ, जो पत्ते हैं वो मर चुके हैं। और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे दो पप्स आ रहे हैं। ये उसकी रूट से पप निकलेगा अभी, आप यहाँ रूट्स भी देख सकते हैं। और जो मर चुके थे उनमें से ये दिखाना चाहूँगा, ये जो पत्ती है उसमें रूट आ चुके थे पर ये पता नहीं कैसे मर गई।
और ये शायद ओवर वाटरिंग के वजह से हो या कुछ और रीज़न हो सकता है कि मैंने देखभाल अच्छे से ना की हो इनकी, या किसी ने उखाड़ के फेंक दिए हो, मैंने इस पर ध्यान नहीं दिया था। पर ये अगर दो होते तो ये भी इनकी तरह छोटे-छोटे इनके पप्स साइड ब्रांचेस निकल जाते। तो इनको अभी प्रोपोगेट कैसे करना है लीव से और किस तरह का एनवायरनमेंट चाहिए इनको, ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। हालांकि यही मिट्टी है, इसी गमले में मैंने लगाए थे और इस गमले में मैंने एक आ, जो कोकोनट का प्लांट है वो भी लगाया है। आपको जो मिट्टी चाहिए वो थोड़ी सी खुरदुरी और इस तरह की सॉफ्ट सॉफ्ट मिट्टी चाहिए। आप इसमें राइजस या थोड़ी सी बालू, जिसे हम रेत भी कहते हैं, वो आप डाल सकते हैं ताकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट बने। आपकी जो नॉर्मल गार्डन soil है उसमें आप 50% रेत और थोड़ा सा जितना आपके पास खाद होगा वो हो सकता है काउडंग हो या जो गोट्स के वेस्ट होता है, गोस्ट गोट मैन्योर, वो भी आप डाल सकते हैं। आपके पास अगर मुर्गियाँ हो तो मुर्गियों का भी मैन्योर यहाँ पे डाल सकते हैं। इस तरह से आप इसको थोड़ी सी एरेशन प्रोवाइड हो इस तरह के आप मिट्टी यहाँ पे रखें। और मैं यहाँ पे अब दूसरा एक प्रोपोगेशन लगाऊंगा और इस तरह का यहाँ से एक लीव कट करके उसे बताऊंगा कि आप स्टेप बाय स्टेप प्रॉपरली इसे कैसे लगाएं। तो ये मैंने दो एक मैच्योर जो पत्तियां हैं इन snakeplant की वो तोड़ दी है और आपको इन पत्तियों के 4 से 5 टुकड़े करने हैं, जैसे अब मैं बताऊंगा। सो, इस तरह से आपको इनको कट करना है। और इनको लगाते वक्त आप इनको वर्टिकली लगाएंगे, हालांकि ये तो वर्टिकली है। और ये आप देख सकते हैं इसको यह साइड भी कटा हुआ है ये, पर आपको इनको वर्टिकली ही लगाना है इस तरह से। बहुत ज़्यादा simple और ज़्यादा प्रेस नहीं करना आपको। That's it.
इनको मुझे ग्रो करने में अगर मैं अपना पर्सनल रिव्यू दूँ तो मुझे लगभग पाँच महीने लगे हैं, क्योंकि मैंने पाँच महीने लगाए थे, पाँच महीने पहले लगाए थे और वहाँ से अब तक ये जो पप्स मैंने निकाले हैं, ये इतना रिज़ल्ट पाँच महीनों का है। तो आपको रूट्स तो जल्दी आ जाएँगे, पर उन रूट्स से जो पप्स निकलते हैं उनको आने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है। डिपेंड ऑन आपका एनवायरनमेंट कैसा है, आसपास अगर ह्यूमिड एनवायरनमेंट हो तो जल्दी हो जाते हैं, आप अगर छाव में रखते हो तो थोड़ा वक्त तो लगेगा ही। ज़्यादा धूप देना इनको सही नहीं है। और आप इस तरह से इनको एक नमी, मतलब थोड़ी ज़्यादा भी पानी नहीं, बट थोड़ी सी नम जगह आप इन्हें रख सकते हैं। हालांकि और एक गमले में मैंने ऐसे ही प्रोपोगेट किया था और अब अगर देखूँ इनमें भी इस तरह से पप्स आ चुके हैं छोटे-छोटे। अगर मैं सक्सेस रेट की बात करूँ, अगर आप 10 पत्तियाँ लगाते हैं तो आपको 6 से 7 पत्तियाँ मतलब ग्रो होंगी, उनके रूट्स आएंगे और उनके पप्स आने में थोड़ा सा वक्त लगेगा पर आएंगे। बट जो 3 से 4 होंगी वो सूख जाएंगी, वो प्रोपोगेट नहीं हो पाएंगी। तो ये इसका सक्सेस रेशो है। ये भी इसी पत्ती के आसपास से ही ग्रो हुआ है। ये पत्तियाँ अभी भी ग्रीन है, हालांकि इनके पप्स नहीं निकले, बट ये अभी भी ग्रीन है। मैंने इनको ज़्यादा पानी नहीं दिया है। इतना केयरलेसली रखने के बावजूद ये अभी तक ज़िंदा है। मैंने और एक गमले में रखे थे और इसमें लगभग एक महीना हो गया इनको पानी नहीं दिया है मैंने, एक से ज़्यादा ही महीना हुआ है। ये कहीं ऐसे जगह रखे थे और भूल गया था मैं, मुझे पता ही नहीं था मेरे पास ये प्लांट है भी इस गमले में। बट अभी भी ये सर्वाइव कर रहा है, हालांकि इसकी कंडीशन काफ़ी वीक हो चुकी है, बट इसको अगर मैं ढंग से पानी देता रहूँ तो ये अच्छा से खिल उठेगा। snakeplant की काफ़ी सारी वेराइटीज़ होती हैं, बट मुझे सबसे पसंदीदा यही है और ये दूसरी वैरायटी है। इसके leaves इस तरह से पीले नहीं होते, आसपास से नॉर्मल साइज़ में ही रहते हैं।
हालाँकि स्नेक प्लांट्स लगाने क्यों चाहिए घर में? क्योंकि ये हाईली oxygen प्रोवाइड करते हैं, एयर प्यूरिफिकेशन प्लांट करके इसको समझा जाता है। और ये दिखने में भी काफ़ी खूबसूरत बनते हैं। जब ये इसके जो ये पत्ते हैं ये काफ़ी बड़े हो जाते हैं। हमारे एरिया में आसपास एक चाइनीज़ कॉर्नर है और उसने अपने रेस्टोरेंट में इस तरह से <clears throat> एक बड़े रेक्टेंगल गमले में इनको ही लगाया है और इनकी जो पत्तियाँ हैं ये काफ़ी बड़ी है उसके यहाँ पे और काफ़ी डेंस है और उसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत दिखती हैं, हर किसी को अट्रैक्ट करते हैं। आप भी इसी तरह इन्हें लगा सकते हैं, ये काफ़ी इजीली प्रोपोगेट हो जाते हैं अगर आप थोड़ी सी इनकी care करो। पानी आपको अगर देना हो तो आप स्प्रे से या आपके पास कोई डब्बा हो जिसमें आप पानी धीरे धीरे डालें। बहुत ज़्यादा आपको मिट्टी गीली नहीं रखनी है, थोड़ी सी बस नम रहे इतनी ही रखनी है। और ये आप बारिश के समय, winter के समय लगा सकते हैं। समर के टाइम ना लगाएँ, उसका सक्सेस रेट अच्छा नहीं होता और वो एक ग्रोइंग सीज़न भी नहीं है जिसमें आपका प्लांट ग्रो करे। मैंने cactus भी इस तरह से समर टाइम में लगाए थे जो काफ़ी सारे मर चुके हैं मेरे, और मैं इससे सीख यही ले रहा हूँ कि cactus को कभी समर टाइम पे नहीं लगाना चाहिए। तो इनको भी मैं एक अच्छी जगह लगा दूंगा। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जिनको भी ये ज़रूरत हो, अगर वो प्लांट लवर हो तो आप उनके साथ ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। So thank you so much for watching my video. एक बात और, मैंने इस भी एक ड्रम जैसे कटे हुए ड्रम में भी इसको लगाया था और आप देख सकते हैं इसका अभी यहाँ से पप निकल रहा है इतने दूर से, और मैं इस पे पानी अभी तक दिया नहीं हूँ। कितने दिन हो गए होंगे इनमें मैंने पानी ढंग से दिया नहीं है, इस स्पेशली इस ड्रम में। फिर भी ये अच्छे से सर्वाइव करता करता है और काफ़ी हार्डी प्लांट है। आपको समर टाइम में भी अगर आप इसको कम पानी देते हैं फिर भी ये अपने आप को सस्टेन कर पाएगा, ज़िंदा रख पाएगा rainy सीज़न के टाइम तक। और ये बहुत जल्दी अगर आप एक साल देते हैं तो इन एक इस तरह के आप एक से ही कई सारे इस तरह के डेंस जो snakeplant का एक कपल है उनको बना सकते हैं। काफ़ी सारे आप इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं इस एक से ही।